गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? और हेलो फ्रेंड्स, आप लोग सब स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। और आज मैंने सोचा कि आज सब्जियों से हटके थोड़ा सा फूलों के बारे में थोड़ा सा आपकी, आपका समय मैं प्यारा सा कर दूं आज फूलों को दिखाकर। तो ये इस टाइम जो पहाड़ में हो रहे हैं, वैसे तो इस टाइम बहुत कम होते हैं, लेकिन जो हो रहे हैं मैं वो आपको दिखा देती हूँ। ये पिटूनियाज़ हैं, ये यूँ समझिए कि दिसंबर से खिल रहे हैं और अभी आप खुद समझ सकते हैं मई का महीना हो गया है, तो अभी तक ये खिलने में ही है। ये सिंगल पेटल हैं सारे और डबल पेटल भी हैं, इधर वाले ये डबल पेटल हैं। तो ये इस टाइम खिल रहे हैं। ये मैं आपको पूरा लुक दिखा देती हूँ। ये ये पुरानी कार का जो ऊपर के कैरियर्स होते हैं ना, उसमें मैंने लगा रखा है। ये देखिए, ये इम्पेशंस हैं। ये आपको मैं इसका भी पूरा लुक दिखाती हूँ। ये देखिए, ये भी पुराने कार का करियर था, तो उसमें मैंने ये हैंगिंग के लगा के तो पूरा एक प्यारा सा वो बन गया, एक डेकोरेटिव पीस बन गया और काम का काम आ गया इसका। तो ये मैंने इस तरह से लगा रखे हैं। अभी थोड़े से पेंसी भी खेल रहे हैं, तो बहुत खेल रहे थे, लेकिन अभी इनका समय देखिए मुरझाने भी लगे हैं, ख़त्म हो रहा है। लेकिन जितने जितने हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये भी होते हैं प्लेन्स में, प्लेन्स का होता है जबकि, लेकिन पहाड़ों में ये भी खेल रहे हैं इस टाइम। ये बेबी बिगोनियाज हैं, लेकिन ये जो है प्लेन से लेके आए थे तब से खेल रहे हैं, लेकिन जो पहाड़ में जो होते हैं वो अभी थोड़ा टाइम है, वो बड़े वाले खेलते हैं, ये छोटे वाले हैं, बटन बिगोनिया कह सकते हैं आप इनको। और ये फ्रूशियास खिल रहे हैं, ये देखिए डबल पेटल है ये, रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन। ये सिंगल वाला है, ये देखिए छोटा सा खेल रहा है सिंगल, जैसे ये डबल थे तो ये सिंगल है। ये पर्पल में है, ये देखिए साइज इसका। और ये देखिए और ये प्योर वाइट एक खिल रहा है नीचे, ये दिखा देती हूँ मैं आपको, ये देखिए। तो अभी खिल रहे हैं थोड़े थोड़े कहीं कहीं, एक ही खिल रहा है। एक ही देखिए, ये भी अलग कलर है, पर्पल। और एक कलर ये है, ये देखिए। कलर दोनों अलग हैं। ये ये थोड़ा और डार्क पर्पल में आ गया। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ तो शायद आपको, आप वो कर सके। ये देखिए कलर डिफरेंस, ये डार्क पर्पल में है और ये थोड़ा सा हल्का सा पिंकिश कह लीजिए, मतलब मर्जेंटा कह लीजिए, या डार्क हल्का सा, इससे कलर अलग है इसका। तो ये दोनों कलर अलग अलग हैं। तो बहुत प्यारे इसमें फ्रूशियाज खिले हुए हैं इस बार। अब मैं ले चलती हूँ आपको फूलों की रानी के पास, यानी गुलाब। इस टाइम पहाड़ में बहुत प्यारे प्यारे गुलाब खिले हुए हैं। ये देखिए कलर देखिए इसका, और कितना सुंदर है ये। ये रेड, और इसकी खुशबू, मतलब जो प्योर गुलाब की खुशबू होती है ना, वो खुशबू है इसमें। हर गुलाब की अपनी अलग स्मेल होती है, लेकिन इसकी बहुत तेज़ है और बहुत सुंदर स्मेल है। जो गुलकंद होता है ना, उसकी प्योर स्मेल है इसमें। ये ऑरेंज कलर के हैं। और ये जो है, ये है डार्क रेड। यूँ करिए, ये जब खिलता है तो अभी तो ये बर्ड में है, हल्का देखिए इसका आप कलर। जब ये खिलेगा तो फिर मैं आपको फिर दिखाऊंगी। अभी ये बर्ड फॉर्म में है, मोस्टली ये ब्लैक रोज़ में आता है। देखिए इसका कलर, ये देखिए कितनी प्यारी बनावट है इन फूलों की। It's God's creation, कितना सुंदर है ये।
बहुत सुंदर। हमारे पास कम से कम फिफ्टी किस्म के, पचास किस्म की अलग अलग वैरायटीज़ हैं गुलाब में और सबकी स्मेल भी बहुत यूनिक होती है। ये बंच में होता है, पूरा एक गुच्छा टाइप का है ये। ये देखिए, कल हल्की सी बारिश हुई है तो वो थोड़ा सा वो हो गए हैं। ये देखिए, पूरे गुच्छे में होते हैं ये। इसका कलर देखिए, उफ, सो प्रिटी, मतलब बहुत सुंदर होते हैं। और आप सुबह की चाय इन फूलों के पास लें तो आहा हा, सोने पे सुहागा हो जाता है और बहुत अच्छा लगता है। इसका कलर देखिए, ये समथिंग पीच में आ सकता है। सबके अपने अलग कलर है, अपनी खूबसूरती है और अपनी ही स्मेल है। ये ऑफ वाइट में है, देखिए क्रीम कलर आप कह सकते हैं उसको। वैसे थोड़ा कैमरे का रोशनी का भी फ़र्क है, लेकिन ये हल्का क्रीम में है, मतलब ऑफ वाइट कह लीजिए, क्रीम कह लीजिए आप। अगर मैं आपको उसके साथ पिंक दिखाऊं तो देखिए ऐसा लग रहा है ये वाइट है, बट ये ऑफ वाइट है, क्रीम कलर का है। ये पिंक, और ये खूब लंबे किस्म के इसके बुश हैं और ये देखिए खूब हो रहे हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया हो। ये मैंने फूलों पे बनाया है, फूल तो और भी हैं लेकिन ये इस टाइम मैंने इतना ही दिखाया आपको क्योंकि ये खिले हुए हैं। तो मैं आपको फिर कुछ और कल को दिखाऊंगी और नया कुछ और नया लेके आऊँगी। तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको हमारा प्यारे से फूल कैसे लगे। तो till then bye bye, God bless you all.